हेलो फ्रेंड्स, romanchak tathya में आज आप सबको यह बताने जा रहे हैं कि हमारे पूर्वज सोने के लिए charpai का इस्तेमाल ही क्यों करते थे। सोने के लिए खाट हमारे पूर्वजों की सर्वोत्तम खोज थी। हमारे पूर्वज लकड़ी चीरकर उसकी पट्टियाँ बनाकर double bed भी बना सकते थे, क्योंकि double bed बनाने में कोई रॉकेट साइंस नहीं लगती थी। लकड़ी की पट्टियों में बस कीलों को ही ठोकना रहता है। charpai भी भले ही कोई साइंस नहीं है, लेकिन एक समझदारी है कि कैसे शरीर को अधिक आराम मिल सकता है। charpai बनाना एक कला है, उसे रस्सी से बुनना पड़ता है और उसमें दिमाग और श्रम लगता है। जब हम सोते हैं तब पैर और सिर के मुकाबले पेट को अधिक खून की ज़रूरत होती है, क्योंकि रात हो या दोपहर लोग अक्सर खाने के बाद ही सोते हैं, इसलिए पेट को भी पाचन क्रिया के लिए अधिक खून की ज़रूरत होती है। इसलिए सोते समय charpai का झोल ही इस स्वास्थ्य का लाभ पहुंचा सकता था। दुनिया में जितनी भी आरामदायक कुर्सियां बनती हैं, सभी में charpai की तरह झोल ही बनाया जाता है। बच्चों का पुराना पालना सिर्फ कपड़े की झोल का ही होता था। charpai पर सोने से कमर और पीठ का दर्द कभी नहीं होता है। जितने भी अनुभवी डॉक्टर होते हैं वो दर्द होने पर charpai पर सोने की सलाह देते हैं। double bed के नीचे अंधेरा होता है, उसमें रोग के कीटाणु पनपते हैं। double bed वजन में भारी होता है, इसलिए वहाँ रोज़ सफाई नहीं हो सकती। charpai को रोज़ सुबह खड़ा कर दिया जाता था और उससे नीचे की सफाई भी हो जाती थी। सूरज का प्रकाश सबसे बढ़िया कीटनाशक होता है। खटिया को धूप में रखने से खटमल इत्यादि भी नहीं लगते थे। charpai पर बेड सोर नहीं होता क्योंकि इसमें से हवा आर पार होती रहती है। गर्मियों में double bed गर्म हो जाता है, इसलिए एसी की अधिक ज़रूरत पड़ती है, जबकि charpai पर नीचे से हवा लगने के कारण गर्मी बहुत कम लगती है। बान की charpai पर सोने से सारी रात पूरे शरीर का एक्यूप्रेशर होता रहता है। गर्मी में छत पर charpai डालकर सोने से नींद भी अच्छी आती है। ताज़ी हवा, बदलता मौसम, तारों की छाँव, चंद्रमा की शीतलता जीवन में उमंग भर देती है। कुछ समय से प्लास्टिक की रस्सी और पट्टी वाली charpai भी आ गई हैं, लेकिन वह सही नहीं होती हैं, इसलिए बाण की बुनी charpai ही सर्वोत्तम मानी जाती है। यही कारण है कि हमारे पूर्वज सोने के लिए charpai का इस्तेमाल करते थे।